नमस्कार स्वागत आप सभी का मैं हूँ हिमान शोर आप देख रहे हैं हल चलिनिया बेबाग खबर तेज़सर आजी रज़र डालते हैं आज की खबरों पर उद्री उद्यभान ने कारिकर्म को संबोधित करते वी कहा कि आज भी विश्व में भारत की संस्कृति सबसे महान मानी जाती है इसमें भारत के महान संतों का भी बड़ा जोगतान है आज हम ऐसे संत की बात कर रहे हैं जिनोंने अपने काविय के माध्यम से समाज में फैली उन्होंने कहा कि संतर अविदाज जी का जन्म सं 1433 में बनारस के एक छोटे सिकाओं गोवर धन में हुआ था इस दिन को ही संतर अविदाज जी की चैन्ति की रूप में मना जाता है और बताया जाता है कि उस वक्त जाती प्रथा आपने चरम सीमा पर थी छोटी चाती की लो करने हो ना कोई नीच मुनिश को नीच कर डारा उच कर भी की जो इस तरह की जो उनकी शिक्षाएं थी उनको अपने अंदर आत्म साथ करना चाहिए और एक कृष्ट समाज की अमरुष्टान करनी चाहिए जिसमें आपस में कोई भावना हो प्रेव कार माहिचावे के साथ परेश सुक संबर धिसक से घर्म आएम मोगे बढ़ें और यह अगर है अखर आपस में भविद रहता है तो उससे समाज का पतन होता है जो समाज में व्याप्त बुराइया है जाए वो नशापुरी की है चाहँ वो दहेच की है चाहँ भून अंत्य की है इन समाजी में बु कि आज संट स्रोमनेग्री रवदाश्य के 647 प्रकट उत्सपर यहां पर कारेक्रम किया गया जो बहुती सप्पर सुखाबलाएं बदाएं नहीं उनके जो रियक्तित पर उनकी रचनाव पर जो नहीं समाज को एक जुट करने का सामाजिक समन्ता के लिए एक जो आडमबर जूट जो आपस में जाती घेत का जो वातावरन था उस समय की प्रस्तितियों में चुपाचात के उपर और यह सब के उपर जो संद्र अग्दाश्य की जो वानी थी जो उन्होंने अपनी दोहों से चंदों से जो एक पूरे देश में धर घर जाकर के कह सकते हैं कि हर प्रविस के कौने कोने में जाकर के अलग जगाले का काम किया यह वो समय आपको सोचल मीडिया था ना कोई प्रिंट मीडिया था वक्त हो चला है आप तो वीदा लेने का कल फिर होंगे हाँ जी कुछ नहीं हो ताजा खबरों के साथ तक तक के लिए दीजे हमाई इजाज़त नमस्कार देखते रिए हलचल इंडिया हलचल इंडिया को यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना ना भूले